इस क्लास में आपका स्वागत है इस क्लास में माईक्रोसफ्ट वर्ड के अंदर रिईू टैब के कुछ ओप्सन समझ रहे थे हैं यहां पर माईक्रोसोफ वर्ड को श्टार करने के बाद रिवी टैब में जाते हैं रिवी सब्सक्राइब में क्लिक करने के बाद जो नेस्ट ऑप्षन है वह बाइड काउंट को समय लेते हैं यह आपको बता दें मैंटर कंपूटर में लिखते हैं मैं आपको एक मैंटर लिख दिया है अभी फिलहाल में आपको बता दूँँ अब डिटस वार से हम दो ही चीज़ें पतागर सकते थे कि हमने मैंटर में कितने पेज लिख रखे हैं और कितने वर्ट लिख रखे हैं लेकिन अगर आपको इसकी और भी डिटेल चाहिए तो आप रिवीव में जाकर वर्ड काउंट ऑफ्षन पर क्लिक करें तो ऑफ्षन के माध्यम से आप देखेंगे यहां पर और ऑफ्षन का डिटेल दिया गया है यहां पर आप देखेंगे एक बॉक्स आ गया है बॉक्स में आप देख सकते हैं पेज बन दिखा रहा है वर्ड वन हंडड़ उट्टी सेवन दिखा रहा है क्यरेक्टर नोई स्पेस क्यरेक्टर विथ स्पेस पैरग्राफ लाइन्स यानि कि यह सारी चीज़ें आपको क्या कर रहा है सो कर रहा है कि आपने मैंटर में क्या-क्या लिख रखा है वर्ड काउंट से याद रहें स्टेटस वार्सकी एवल हम पेज नंबर और वर्ड की काउंटिंग कर अपने आप ही आती है लेकिन यहां पर वर्ड काउंट में इस six option की detail पता जल जाती है कि हमने अभी लिखा है वर्ड 147 लिखे है character no space यानि कि space को नहीं गिरेंगे तो इतने वर्ड लिखे है 741 अगर आप space वी उसमें add कर देते हैं with space सब्दों के साथ अक्षर के साथ sorry तो इसमें 888 लिखे है paragraph total 1 है lines 15 है इस तरह से word count से आप इसकी detail ल दिखा सकते हैं और चाहूंगा अगर आप matter में select कर लेते हैं area ध्यान रखे word count में केवल वही area जो आप होता है जो आपने select कर रखा है इसको आप ध्यान से देखे मैंने lines 12345 line select कर रखी है अब इस box के अंदर हम देखे है कि करके इसमें paste बन है words लेकिन इस वार यहां पर यहा है इसके बाद character no space 219 है इसके बाद characters with space इतने है paragraph कोई नहीं है lines 5 है इस तरह से आप के कर सकते हैं आप select जो भी area करेंगे उस area को select किये हुए area को word count में वो शो आफ करता है इस वीडियो में इतना ही अगर आपको फिर वी किसी तरह के doubt है तो आप comment कर सकते हैं अपने friends के साथ इसको share कीजिए और अपने computing knowledge को growth कीजिए इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद